इत्तरप्रदेस में आय फ्लौ को लेकर अलड़ जारी किया गया है सभी सरकारी अस्पतालों में सवास विभाग ने आदेश दिया है कि आई ड्रॉप परियाप मात्रा में हो detwo प्रयाप मात्रा में हो सिविल हॉस्पिटल में भी तमाम लोग आ रहे हैं जो कहीं ने कहीं कंजेक्टिव वाइटिस से के सिकार हैं वो अपने आखों का उपचार करें हमारे साथ आई सरजन है डॉक्टर एसके तिवारी उनसे बात करते हैं सर कितना मामला बड़ा है क्योंकि मौसम बदलने के बाद यह आँख की बिमारी जिसे लाल आँख आ जाना या आई फ्लू या हमारी भाशन में कंजंग्टिवाइटिस जो सफे जिल्ली होती हो लाल हो जाती है उसको कंजंग्टिवाइटिस यह बिमारी के केसिस काफी आ रहे हैं आज कहीं अगर हम बताएं तो 70 मरीजों में 30-35 मरीज केवल कंजंग्टिवाइटिस के थे और यह हर एज ग्रूप में आ रहा है बचों में भी हो रहा है बड़ों में भी हो रहा है क्योंकि अगर यह किसी एक घर में होता है तो लगभग घर के सभी सदस प्रभावित हो जाते हैं और यह चुआ जिसके कंजंग्टिवाइटिस है उसका आंसु किसी भी प्रकार से रुमाल से तौलिया से हाथ से आपके दूसरे विक्ति को चला गया तो उसकी भी आंखे लाल होने लगती है और इसमें विशेश रूप से प्रॉबलम यह होती है कि आंख काफी लाल हो जाती है करकर हट मह शूस होती है पानी बहुत आता है और धूप में या टॉर्च की रोशनी में चमक बहुत लगते इसलिए आपने देखा होगा बहुत सारे लोग काला चुश्मा लगा के गुमते हैं उससे बचाओ नहीं होता लेकिन हाँ यह आराम मिल जाता है कि धूप में आंख खुलती ह तो यह बिमारी जब कभी बारिश हो काफी और उसके बाद एकदम से गर्मी हो जाए या बारिश के मौसम में वाइरस और बैक्टिरिया पनपते हैं इस बर की जो कंजन्टिवाइटीस है वो देखने से ऐसा लगता है कि यह वाइरल कंजन्टिवाइटीस है और वाइरस से पहलता है लखनों में चुंकि बाढ़ का कोई ऐसा प्रेकूप नहीं था इसलिए यहां उतनी संख्या में नहीं है जितनी डैले या इंसियार के एरिया में है जहां कि बहुत ज्यादा बाढ़ का पानी घरों में भर गया और जगों में भर गया तो कंजिंटिवाइटीज या आई फ्लू के साथ साथ और भी बिमारियां वहां काफी रहे हैं तो साथ है कि बिमारी को लेकर तमाम जो संख्या है वो बढ़ती हुई जा रही है और इसी को लेकर लगाता डॉक्टर जो है अलट कर रहे है और उतर प्रदेश में भी स्वास्विभाग में फिलाहाल झाल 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 झाल